जय हिंद दोस्तों, welcome to back my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे kanhaiya lal mishra prabhakar ji का जीवन परिचय एवं साहित्यिक परिचय, जो कि बोर्ड एग्जाम में हर बार पूछा जाता है, मतलब ये क्वेश्चन हर साल आता है। तो इससे पहले मेरा आग्रह है कि आप लोग अगर नए हों तो हमारे चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तो चल चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं ये वीडियो। जीवन परिचय। prabhakar jiii का जन्म सन 1906 ईस्वी में सहारनपुर जिले के देवबंद में साधारण ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम रमादत्त मिश्र था। इन्होंने अपना जीवन राष्ट्र सेवा में लगा दिया। ये 1930 ईस्वी से 1932 ईस्वी तक स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने की वजह से जेल में रहे। साहित्य की सेवा करते हुए सन उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में इनका स्वर्गवास हो गया। साहित्यिक परिचय। श्री kanhaiya lal Mishra ji की लघु कथाएं भावपूर्ण और स्मरणों में राष्ट्रीय जीवन की आर्थिक झांकी है। prabhakar jiii की रचनाओं में भाषा शैली शुद्ध साहित्य, खड़ी बोली तथा तत्सम प्रधान है। इन्होंने नया जीवन एवं विकास नामक दो प्रसिद्ध समाचार पत्रों पत्रों का संपादन किया। इन्होंने लघु कथा, स्मरण, रिपोर्ताज आदि अनेक नई विधाओं में साहित्य रचना करके हिंदी साहित्य के भंडार को समृद्ध किया है। इनकी प्रमुख रचनाएं रेखाचित्र, जिंदगी मुस्काई, महंगे महके आंगन चहके घर, माटी हो गई सोना, लघु कथा, आकाश के तारे धरती के फूल, स्मरण, दीप जले शंख बजे, निबंध, क्षण बोले कण मुस्काए, बाजे पायलिया के घुंघरू। अगर दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।